तो अभी खाँपे रिसेंटली कहाँ पे यह जिस जगे पपन बैटे होएं यह गिल स्टेट फारम दीपा गिल इस्टेट फारम तो कहां पड़ता है यह लुद्याना के अंदर ही है और मलेल कोडला रोड के ओपर है यह बहुत पुराना फारम है इन्हों हे चबीश ताइस साल से जानवर रखे हो हैं क्या नाम है इनके ओनर इस्टेट फारम के जो माली के मालिक है कितने क्या साल में और आपको कितने साल टाइम हो गया इनके इनके पास में मेरे को 26-27 साल हो गए 26-27 साल तो आप बच्पन से ही गोडा लाइन में हो कैसे क्या ग्यारा साल का था इस टेम पर इस लाइन में पड़ा था अपने विश्केदार से उनसे टेनिंग ली थी तो जब से फेर काम सीखने के बाद में इधर पंजाब में आ गया था तो इ यानिकी अभी जैसे की काम करते हुए 27-28 साल हो गया आप तो किस-किस जगह पर आप क्या क्या ट्रेनिंग दे चुके और अभी आप प्रेजेंट में की घोडों को क्या सिकाते हो यानिकी मैं घोडों को सर्जी जैसे डांस है नाच वगेरा कंपेटिशनों के डांस ज्याद में रहाल लक्राम ऑलते हैं तो लहाल जैसे औरिजनल तो रहाल आप छोटी चाल कोई बंदे बहुते नग्सराइब किसी मिलते हुए अधिन्याएय है किसी को जैसे आज कल बोल देते हैं कान जुड़ गई नुक्रा है किसी को तो इतना भी नहीं पता भी नुक्रा भी रंग होता है अच्छा तो वो कहते हैं इसका हमारे पास में नुक्रा है तो हम सोचते हैं देखने के लिए जाते हैं तो जब देखते हैं तो हमारा नुक्रा तो आप एनि गोड़ों के जो एक्टिविटी होती है वो टूटल सिखाते है निगी जाए से रेवाल चाल की बात करें या डांस की बात करें या और कुछ भी है निगी कि शॉटिमांगट के अंदर अचै रूटि के अधर से पंगे लेते उसको जंपिंग करवाई में क्या फीस यह कितने जीन की दिन की क्या रहती है मेरी फीस है ह्मेरी 25あります तो किस परकार के नाच नाच के पूछ लोगे तो उनको सिर्फ पाँच या छे नाच का पता होता है उनको इसे ने पता है किस परकार के नाच होते हैं विडियो के मादम नोकों कुछक्छ नी होगा मतलब हो तरह के चार पैरों यह जैसे ऐसी अट आपेर उंतला को भूंप है लिए हो गया तो दो इसमें क्या करता है घोड़ा का मतलब होता है तीन चार परकार एक घोड़ा जैसे कि खड़ा खड़ाई यह नहीं पेर अस परकार से डालता है एक घोड़ा जैसे चलता ख़ली ऐसे डालता है ऺचाच यह पर हमारी रास्ता निभाशा Alors nine आज कल के जो उवार हैं दो इसको तीदी बोल देते हैं जाई को सोटकेट में समझा हैं तीतरी नाच बोलते हैं तो तीतरी दो परकार के तीतरी होते हैं तीतरी के अंदर के घोड़ा पिछले पेर खड़े कर रखे हैं और अगले पेर का इस्तमाल कर रहा है अच्छा अच्छा हाँ समझ गया और दूसरा घोड़ा तीतरी नाच रहा है जल और किसी को इतना नोलेज नहीं है कि रीची नाच किसको होता है जो रीच होता है जो रीच होता है वो कभी भी आप नोट करना कि जो गोड़ा होता है नाच करता तीतरी तो उसके अंदर रीची पेर देता है घोड़ा तो ऐसे तुलता है तो आप रीच उसको औरिजनल वो तो दो पेरे से बगल में दबा कि इस पकार से पेर मारेगा गोड़ा भी मारता है जैसे कभी कभाई ड्रांस में देख आपको मैंने गोड़े का दिखाया था जंप मार रहा है वो गोड़ा ओरिजिनल रिची नाच करता था एक गोड़ी और है यहां पर दुबरजी है उस वो थोड़ा यहां तूल गया प्रफेसे थोड़ा उपर पूरा तलगा एक सतर में भिरकुल खड़ा हो गया सतर में पूरा फोल गया एक सतर के अंदर जाकि अश्यक्र देख अप प्र आप जैसे करते ना उसको बहुत बढ़िया मानते हैं अश्यक्त वहांवत बनानी के लिए तो जिस घोड़े का बैलेंस बनेगा तो वह आपका भी नोड करना प्रोग्रामों में कहीं फंक्षोनों में जाते हैं यह जो घोड़ा अदर एसे पूरा तुल के खड़ा होगा ना वह अच्छी तरे से राउंड मार लेगा क्यों वह अपना पूरा बैलन्स बना होता है तो शेसे करता कर पाया जादा देर तक नहीं तो इस परकार से कई घोड़े गहाँ और अभी अब हमारे उस्ताद लोग उनका नाम है अछे उस्ताद है वह उनके बिरोदर हैं वह अजर यलाल वह बहुत हुँ हम उनको बहुत अच्छे अंदरं गोड़ों की शुलूट मारता हुँ और चो उनके भाई हैं बड़े हजारी जी है तो वह मतलब कि भोडों की सबहें जानकारी बहुत ही अच्छे उस्ताद हैं और उनको सलूट मारते हैं, बढ़िया हैं, उनके खांदान से हम काम सिखे हुए हैं, मेरे उस्ताद का नाम राम गोपाल था, तो मेरे उस्ताद को बोलते थे जंगी घोडा बंगी सवार, अभी है वो? खतम हो चुके है, बहुत बदमास घोडो का उस्ताद था, मेरा जो दान्स बगेरा में क्या उपलब्दी हासल कर रखी हैं, दान्स के अंदर सर मैं पहले तो 2007 के अंदर कंपेटिशन जीता था, मैं पुषकर का जब स्टार्ट हुआ था, नामा नाम आई, पुषकर चेंपिंशी पर स्टार्ट हुई थी, उसके अंदर गोडे के मैं जीता था उस टेम पे हमारी घोड़ा जो आमने जो चाल मार रहा था गोड़ा वो दूसरे नंबर पे आया था, फिर उसके बाद में 2008 के अंदर फिर उसी घोड़े का फस्ट आया, तीन साल लगा था उस घोड़े ने फस्ट अफ्राइज जीता, 21 देसों की चेंपिंशी जीती, 21 देस जी जी तो उस घोड़े ने अपना मतलब की देसों के इंदर चेंपिंशी पर उसके अंदर मेरे को वाड मिला था और अपने डीजी की साब ने दिया था मुझे मेडल में ला था मेरे को और मूमेंट मिली थी तो घर पर बढ़ी है ट्रोफिया रहा है इंटरनेशन ट्रोफ रस आपनी क्या उखात है इतना है कि उसका बहुत बड़ा असिर्वात है मेरे उस्ताद का बहुत बड़ा असिर्वात है तो in 6 पी मार खाया हुआ बंदह कभी धोका निंगाता तो इंसान का लोगा कि यार फलाने अच्छे उस्ताथ का चंड़ा हुआ hai अच्छे उस्ताद का कोई भी चीज के अंदर बंदा चंड जाये ना तो वह मतलब कभी जिनकी में मार नहीं खाता तो आप जैसे कि गोड़ों को जो डांस पगारा सिखाते हो तो पर्टिकुलर रहने की एक जगह पर है पूरे ऑल इंडिया में खहीं पर भी आपको कोई बु किन-की अप इसके कगहाओ किया वहाएं कि इन्रों के गोड़ों को डांस हिखाया हूँ जी हाँ आपने हर्परीट थी है संद्रा लड़का उपे उसकी घोड़ को छिखाया था पिर उसके बाद फिर एक लिड़ गोड़ और जुक्रिता है उ drivers अरु अबसक्त पर्ड़ा कि एक अपने है अमरीक सिंग तालिया का उसकी घोडी है और एक दलजीत है अपना दोस्त मेरा बहुत बेस्ट फ्रेंड है उसकी घोडी है उसको मतलब ट्रेनिंग दी थी उस गोडे को तो उसने मतलब हमें बहुत अब बहुत कि अच्छा जिसको आज कल क्या है तो गोड़ा इसारे पर चले हैं हमारा हाथ को आप अपको डांस की देंगे हम तो हमारा आपको यह नहीं पता लगेगा हम किस प्रकार से नचारे को हमारा सिरफ हाथ का इसारा समझ लोग भाग साल-साल गोड को नचाते सर अब जैसे कि मैंने बहुत सारे गोड़ों को में जैसेफ मेले में गया था नाम बोल रहा हूं वहा मैंने दिक से एक नाच के अंदर हम ये कहते हैं जिस कोई भी क्दम्ब्ढमरे में और नाच में कोई घोड़ा किसी माई के लाल सेमय बन रहा है में दावे से कहता हूँ मुझे से बात करो तो यानि बिगड़े दोब काम की बोल दीवोगा पक्का गर के देगें चाहे वो गोड़ा साल से लेके पचास साल का हो अच्छा कितने भी साल का मैं वैसे गोडे की उम्मर क्या रहती है तो पुष्वारत निए प्रवजौरी गोड़ी 75, 76 साल की कोकी खतम होग तियां उस और वह उस फफेनी जो में खोर किया गोड़ा जो जो यह वाप कोड़ा दबा। आपर सरे द्धे की हमारी बाबा जी से यारी दोस्ती पड़ीने हुआ उत मद जिस एंट का गोड़ा था दा के पास में। चलत तक पर के पार गॉड़ाटा अथा और जम टो चलता था उसके प्धर धर्तीपर नहीं घे के लिए आपको यह लगता था यह तो हवा से बात कर रहा है तो पहले ही जग्रावा मेले के अंदर लेके गए तो उस टेम पे हमारी लोग वागो ने इन से थोड़े कई बंदे से हैं वह एक दूसरे से चलते हैं तो उस गोड़ी को उस गोड़े को हमारा टाइम ज्यादा बढ़ी आ तो उसको बोला का हमारा टाइम नहीं लगा तो कई बार हो जाती है गड़ बड़ इन चीजों के अंदर तो इस परकार से वो गोड़ा अच्छा कदम बाजी था फिर बाबाजी का खतम हो गया था गोड़ा और यह मजू की बलड लाइन वाले गोड़े इनकी हिक बोलती है नहीं में भूड़ से पी फिराओ अब इन लोगों को यह नहीं पता लग था ही का मतलब किया होता है गोड़े का हिक बोलने का मतलब होता है मतलब इसकी चाती में जान अचा मतलब इस जॉड़े की बतीन एक्साइज होगे है बंदों की तो बहुत सूने हैं इन्सानों के घोडों के बारे में कभी सुनी है हमने देख लिया तजरबा यह लिया जो जो चीज आपको मैं बता रहा हूं न वो शीरफ किसी की सुन्यूं भी नहीं बता रहा हूं यहांने कि आपने 27 साल के केरियर में जो खुद नसीका है पैक्टिकल यह पोई चीज बता हो जा रहा हूं पाकि और चीज पहुता में लगों के लेनी खरकरा माड़ीया भोडो का मतलब क्या है वाई साफ आप लोग जानते हो कि हर चीज के अंदर घोड़े जाते हैं रेडों के अंदर घोड़े भाग रहे हैं तो वह पचास-पचास कोंकल 25-25 किलो या कोंटलों के इसाब से वह विचारे भार खेंते हैं वह भी तो घोड़े ही हैं इनको नोर्मल बना लिया बस शोरूम के अंदर होड़े जंगलों में गोड़े है जंगलों के अंदर तो घोड को ड़तो यह तो गोड़ा और फोड़ा इसके ऊपर जितना हाथ फेरोगे अपक अगर फूणा辉 मौह के अधर तो प्योड़ते हो और ओंदी रहेगी हूं रहे अग्हार में कि इनसान से गोड़े एक डेड़ मेना दो मेना हो जाएगा ना मुझे तो मुझे बुलवा कि ये लोग बोलेंगे कि यार जाकी राजा जार दो दिन गोड़ो को गेडा लगा लगा जालों को खड़े को बहुत दीन होगे बादमासी कर रहे हैं तो मतलब दो दी वहाण थोड़ा मेरे पास में घूम आयंगे अभी अच्छा त्यार कर दिया आपको इसको थोड़ा गुमाएगा जब यह थोड़ा सेट होगा अब लोग अनको खुलाय जा रहे हैं पिलाय जा रहे हैं और एक समान दाल रहे हैं तो उसको हर्ड अटेक नहीं होगा तो और क्य तो उसको अटेग नीपड़ेगा तो और क्या होगा यानि गोडे को गुमाना बहुत जरूरी है अब हम लोग अगर चार रोटी खाली चार रोटी खाने के बाद में हम अगर एक जगे बेठेंगे यार मैंने रोटी खाली तोड़ा घूमलू यह तो विचारे ददस किलो दान है तो इनको भी घूमना Mदे माद श है जो मतलब क्या है कि जो गोड़े मेने दो महने में चाही मेरे को दो दीन बूलवा के भी और मेरे से लगवाएंगे और इसमपर गोम भाइंगे जरूरी कि यार ढोंभाएंगे ज़रूर आज फिड गया तो इसको तो .... दो दिन गुमा जाते हैं तकरीबन मैं इसी एरिय में रहता हूं और इनके पास में आता जाता रहता हूं तो मतलब यह दो मेने की खुराग डालते ही गोड़ों को मुझे कह देते हैं कि अब गोड़ा तयार कर दिया आजा वेटे दो दीन ही कुछ चक्कर लगा दे दाना लोगों को यह नहीं पता कि गोड़ी किस यह बने हैं किस जगय की पैदावार कंदान पहसे स्टाटिंइंग है कई कुँ नहीं पता को तो मैं तो यानि-आथ बैसे कि गोड़े डांस का चाल अगेरा का अब इसका मैन आपका ये काम है इसी काम में आपको 27 साल हो चुका है निया जी हां जी हां जी हां ओके